Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सिंपल party makeup किस तरीके से करते हैं। सबसे पहले मैंने आईब्रो को डिफाइन किया है। आईब्रो को डिफाइन करने के लिए मैंने यूज़ किया है पीएसी का आईब्रो डिफाइनर, काफ़ी अच्छा है। उसके बाद हम आइज़ को कंसील कर रहे हैं और इनका C T M P cleaning toning moisturising primer मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। स्किन में अच्छे तरीके से कंसीलर लगाना है, उसे ब्लेंड करना है और उसके बाद आपने ब्यूटी ब्लेंडर से भी अच्छे से डैप डैप करना है ताकि बिल्कुल भी क्लाइंट की स्किन पैची ना हो। उसके बाद पाउडर से लॉकिंग की। उसके बाद मैंने यूज़ किया है हाइलाइटर ग्लैम 21 का। आइज़ makeup हमेशा आपने लाइट कलर से स्टार्ट करना है और गाइस वीडियो को थोड़ा फास्ट किया गया है। अगर आपने स्लो में देखनी है तो आप मेरे दूसरे चैनल पमी ब्यूटी पार्लर पर देख सकते हैं। पर इस चैनल पर क्या होता है कि makeup की वीडियो कम देखी जाती है, इसलिए मैंने थोड़ी फास्ट में ही सोचा चलो इस वीडियो को आपके साथ शेयर कर देते हैं। अच्छे तरीके से हमने आइज़ makeup किया है। लाइट टू डार्क की साइड जाना है और थोड़ा सा स्मोकी इफेक्ट देने के लिए हमने ब्लैक कलर का भी यूज़ किया है। आउटर कॉर्नर पर भी अच्छे तरीके से उसे ब्लेंड कर दिया था। उसके बाद हमने यूज़ किया है हाफ एरिए में कट क्रीज टाइप में गोल्डन कलर का, प्रॉपर तरीके से गोल्डन कलर लगा दिया है। कोई कट क्रीज नहीं बनाई, वैसे ही सिंपली लगा दिया था। उसके बाद makeup स्टूडियो का टू वे जेल यूज़ करके ग्लिटर का यूज़ किया है। प्रॉपर तरीके से आपको वीडियो में जैसे दिखाया गया है और आपने क्लाइंट की आईज़ को बहुत अच्छे तरीके से स्टच करना है। आई लैशेज़ लगाई थी। उसके बाद आई लैशेज़ लगाने से पहले आपने आई लाइनर की एक लाइन ज़रूर देनी है। उसके लिए मैंने यूज़ किया था वोव का आई लाइनर। आप कोई भी आई लाइनर यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास हो। गाइज़, आपने मस्कारा भी ज़रूर यूज़ करना है क्योंकि जब हम मस्कारा की कोटिंग कर देते हैं तो हमारी फेक आई लैशेज़ और रियल आई लैशेज़ के बीच में ज़्यादा गैप नहीं दिखाई देता, क्योंकि उससे हमारी जो लैशेज़ होती है अप हो जाती हैं और फेक आई लैशेज़ भी अप होती हैं, तो प्रॉपर तरीके से एक मिक्स मैच वाला लुक आता है। ऐसा नहीं लगता कि आई लैशेज़, रियल आई लैशेज़ और फेक आई लैशेज़ के बीच में अलग सा कोई गैप दिखाई नहीं देता। इसलिए आपने मस्कारा और आईलाइनर पहले से ही अच्छे तरीके से लगा देना है। और गाइज, आई लैशेज़ लगाने के बाद भी आपने आई आईलाइनर की एक लाइन ज़रूर देनी है ताकि एक फिनिशिंग वाला लुक आ जाए। आपने ऐसे ही नहीं छोड़ देना, अदरवाइज़ क्या होता है आईलाइनर ऊपर नीचे दिखाई देता है। प्रॉपर इनका बेस बनाने के बाद हमने आईज़ का makeup और किया था, काजल यूज़ किया था और काजल का यूज़ करने के बाद अच्छे तरीके से उसे ब्लेंड किया और जो हमने पिंक कलर ऊपर आईज़ में यूज़ किया था उसे अच्छे तरीके से लगा दिया। अब इनका इतना लुक तो वैसे मैंने आईज़ makeup टाइप में बता दिया आपको, आईज़ का हो गया आपके साथ शेयर। अब मैं आपके साथ करने जा रही हूँ इनका बेस मैंने किस तरीके से बनाया था। बेस बनाने के लिए मैंने इस यूज़ किया था ऑरेंज करेक्टर। ऑरेंज करेक्टर जहाँ जहाँ क्लाइंट की स्किन में पिगमेंटेशन होती है वहाँ पर आपने यूज़ करना है। और मैंने यूज़ किया था डर्मा का डी थर्टी शेड, अच्छे तरीके से लगा दिया था।
और C T M P cleaning toning moisturising already मैं कर चुकी हूँ। गाइस ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करने से हमारी स्किन में जहाँ जहाँ पिगमेंटेशन होती है वह कट हो जाती है। और जब भी आपने ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करना है तो उसे अच्छे तरीके से आपने ब्लेंड करना है। वहीं वहीं पर ब्लेंड करें, ज़्यादा में ब्लेंड ना, ज़्यादा में नहीं आपने फैलाना उसे। उसके बाद हमने उसे कट करने के लिए यूज़ किया था डर्मा की पैलेट से, इनकी स्किन टोन से वन टोन डार्कर शेड का, क्योंकि जब भी आप ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करते हैं तो उसे न्यूट्रलाइज ज़रूर करें। अदरवाइज़ क्या होगा, आपका makeup ऑरेंज ऑरेंज दिखने लगेगा अगर आपने इस पर डायरेक्ट फाउंडेशन यूज़ कर दिया। चाहे फुल कवरेज फाउंडेशन भी हो तब भी आपने पहले न्यूट्रलाइजिंग करनी है, तभी आपने उस फाउंडेशन का यूज़ करना है। कलर करेक्टर का यूज़ करने के बाद स्किन को न्यूट्रलाइज किया। उसके बाद अब हम यूज़ कर रहे हैं फाउंडेशन का, और फाउंडेशन मैंने यूज़ किया था फॉरएवर 52 प्रो फाउंडेशन। काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा फाउंडेशन है। अगर आप किसी अच्छे फाउंडेशन के बारे में सोच रहे हैं तो आप इसका यूज़ करें, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। फुल कवरेज फाउंडेशन है। आपके स्किन पर अगर काफ़ी पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल है, तो उसे प्रॉपर तरीके से हाइड कर देता है, एक डुई फिनिशिंग भी देता है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। टू फाउंडेशन यूज़ किए थे, एक है कस्टर्ड, दूसरा हनी। दोनों को मिक्स मैच करके हमने इनकी स्किन टोन से one to two tone lighter आपने फाउंडेशन यूज़ करना है। अगर आप सेम स्किन टोन पर लगा देंगे तो ऐसे में क्या होता है, थोड़ी देर में क्लाइंट की स्किन में ब्लैकिश आ जाती है, तो इसलिए आपने हमेशा वन या टू टोन लाइटर फाउंडेशन का ही यूज़ करना है स्किन। गाइस फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए मैंने यूज़ किया था आई मैजिक का ब्यूटी ब्लेंडर, काफ़ी अच्छा है। आपने हमेशा डैम ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करना है। उसके बाद हम कर रहे हैं हाईलाइटिंग। हाईलाइटिंग करने के लिए मैंने क्रीम कंसीलर का यूज़ किया है जो कि स्विस ब्यूटी का है। अच्छे तरीके से हायर पॉइंट पर आपने लगा देना है, इससे आपके स्किन में एक अच्छा सा इफेक्ट आ जाता है और जो हमारे फीचर्स होते हैं काफ़ी इन्हेंस होकर दिखाई देते हैं। उसे भी आपने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर देना है। ब्लेंडिंग करते समय आपने ध्यान देना है जहाँ जहाँ पर आपने हाईलाइटिंग के लिए कंसीलर लगाया है केवल वहीं वहीं पर आप ब्लेंडिंग करेंगे, सारे फेस पर नहीं करेंगे। अगर आप सारे फेस पर ही इसकी ब्लेंडिंग कर देंगे तो ऐसे में पूरा फेस वाइट वाइट हो जाएगा और आपको कंसीलिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए आपने ध्यान देना है केवल वहीं वहीं पर ब्लेंडिंग करें। प्रॉपर तरीके से ब्लेंडिंग कर, कर दी है, हल्के हाथ से ही ब्लेंडिंग करनी है। गाइज आजकल लिक्विड ब्लशर का काफ़ी ट्रेंड है, यानी क्रीम ब्लशर या लिक्विड ब्लशर, तो उसका यूज़ करना भी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि उससे हमारी स्किन में अंदर से एक ब्लश का इफेक्ट आता है, काफ़ी स्किन इन्हेंस होकर दिखाई देती है। इसलिए हमने यूज़ किया है लिक्विड ब्लश क्रीम ब्लशर का, जो कि मैंने यूज़ किया है लवर ब्रांड का। और अच्छे तरीके से आपने ब्लेंड कर देना है, हल्के हल्के हाथ से ब्लेंडिंग कर देनी है, ज़्यादा रगड़ कर आपने ब्लेंडर नहीं चलाना क्योंकि नीचे बेस बना हुआ है। नोज़ के पास भी हमने अच्छे से लगा दिया था और हमने इनका जो ब्लशर यूज़ किया है सी टाइप में किया है क्योंकि उससे क्या होगा, जो इनका फेस में हैवीनेस है वह कम दिखाई देगी। आपने फेस के अकॉर्डिंग ही ब्लशर का यूज़ करना है, अलग अलग फेस पर अलग अलग टाइप से ब्लशर का यूज़ किया जाता है। उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं पाउडर लॉकिंग करने के लिए लूज़ पाउडर का, जो कि मैंने यूज़ किया है makeup स्टूडियो ब्रांड का काफ़ी अच्छा है। गाइस जब भी आपने क्रीम प्रोडक्ट का वर्क करना है तो उसके बाद पाउडर लॉकिंग बहुत अच्छे तरीके से करनी है, चाहे समर सीज़न हो चाहे विंटर सीज़न हो। जितने अच्छे तरीके से आप लॉकिंग करेंगे उतना आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग होगा। पर आपने ध्यान देना है कि अब सीज़न है हमारा विंटर का, तो ऐसे में आपने पाउडर लॉकिंग थोड़ी कम क्वांटिटी में करनी है, यानी ज़्यादा भर भर कर पाउडर नहीं लगाना, थोड़ा कम ही लगाना है। अब हम कर रहे हैं कॉन्टोरिंग, और कॉन्टोरिंग करने के लिए मैंने शुगर की कॉन्टोर यूज़ की थी। आप कोई भी कॉन्टोर पैलेट यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। कॉन्टोरिंग मैंने की थी इनकी चीक्स के पास और साथ में चिन एरिया पर, क्योंकि इनकी जो लाइन पर भी काफ़ी हैवीनेस थी। उसके बाद हमने उसे अच्छे तरीके ब्लेंड कर दिया, नोज़ की भी कॉन्टोरिंग कर दी थी। प्रॉपर तरीके से ब्लशर का यूज़ करने के बाद हमने एक पाउडर ब्लशर का भी यूज़ किया था। अब हम यूज़ कर रहे हैं हाइलाइटर, और हाइलाइटर मैंने यूज़ किया है ग्लैम 21 का, क्योंकि हमने कंसीलिंग के लिए तो हाईलाइट हाईलाइटिंग की थी, पर हमने उसके बाद पाउडर से भी बहुत अच्छे तरीके से हाईलाइटिंग करनी है। और makeup फिक्सर मैंने यूज़ कर दिया था इनकी स्किन पर। अब हम यूज़ कर रहे हैं स्विस ब्यूटी की लिप लाइन के लिए पेंसिल, काफ़ी अच्छी पेंसिल है और इनकी ड्रेस के अकॉर्डिंग जो लिप कलर इन्होंने डिसाइड किया था वही हमने यूज़ कर दिया था, क्योंकि इनकी ड्रेस के अकॉर्डिंग ही इनको लिपस्टिक चाहिए थी। जैसी क्लाइंट की चॉइस होती है वैसा ही हमें काम करना होता है। गाइस जब भी आपने लिपस्टिक लगानी है, अगर आप पार्लर में प्रोफेशनल वर्क कर रहे हैं तो पहले आपने लिप लाइनर वगैरह ज़रूर यूज़ करना है, तभी आपकी प्रॉपर लिपस्टिक लगेगी। और इनकी आईज़ makeup का प्रॉपर लुक मैं पहले ही आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। यह था इनका फाइनल लुक। काफ़ी खुश थी मेरी क्लाइंट और सुबह सुबह में मॉर्निंग में इन्होंने makeup करवाया था, उस टाइम मैं रेडी भी नहीं थी और बहुत अच्छा लुक आया था इनका और काफ़ी सेटिस्फाई होके गई थी ये। और गाइज़ अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching, thank you so much.
Blusher कम लग रहा है। आँखें बंद। हम्म। घूम लो अब एक बार और।